जिसने अपने आप पर और अपने मन पर विजय प्राप्त कर ली न दोस्तों, उसे सुख दुख या फिर मान अपमान की कोई परवाह नहीं रहती। नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर वासुदेव मिश्रा आपका अपने channel Bhavishywani-Power Of The Lord में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का यह ज्योतिष का कार्यक्रम आप लोगों के लिए, singh rashi वालों के लिए बेहद ही ज़्यादा महत्वपूर्ण कार्यक्रम साबित होने वाला है। आज हम बात करेंगे ग्रहों के राजा सूर्यदेव के राशि परिवर्तन प्रभाव के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ग्रहों के सम्राट सूर्य महाराज ने राशि परिवर्तन कर लिया है। सूर्यदेव अपने परम मित्र देवगुरु बृहस्पति की मूल त्रिकोण राशि धनु राशि में अपनी वर्तमान vrisgchik rashi को छोड़ करके प्रवेश कर चुके हैं और आने वाले साल 2024 के जनवरी महीने के 16 तारीख तक इसी धनु राशि में गोचर करते हुए अब आपको प्रभावित करेंगे। वैसे तो सूर्यदेव का जो राशि परिवर्तन होता है वह हर महीने लगभग हो जाता है, क्योंकि यह 30 दिन के अंतराल में ही अपना राशि परिवर्तन कर लेते हैं। लेकिन दोस्तों, जब सूर्यदेव गोचर करते हुए mesh rashi, singh rashi या फिर धनु राशि में आते हैं तो इनके बल में विशेष रूप से वृद्धि हो जाती है, क्योंकि यह जो तीन राशियां हैं यह तीनों की तीनों राशियां अग्नि तात्विक राशियां होती है और सूर्यदेव भी एक अग्नि तत्व के ग्रह होते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप जब भी इन तीनों में से किसी भी राशि में सूर्यदेव गोचर करते हुए आते हैं तो वह बेहद ही ज़्यादा शक्तिशाली, बलशाली और प्रभावशाली बन जाते हैं और अपने सर्वश्रेष्ठ और उच्चतम परिणाम देने का प्रयास आपको करते हैं। ठीक इसी प्रकार से परिणाम अब आपको अपने जीवन में देखने को मिलेगा, क्योंकि वह धनु राशि में प्रवेश कर चुके हैं। तो ऐसे में दोस्तों, बड़े विस्तार के साथ आज के इस कार्यक्रम में जानेंगे किस प्रकार से सूर्यदेव अपने परम मित्र देवगुरु बृहस्पति की मूल त्रिकोण राशि में गोचर करते हुए आपके जीवन को बदलेंगे। कहाँ कहाँ पर सूर्यदेव और देवगुरु बृहस्पति इस समय आपको लाभ प्रदान करेंगे, तो वहीं किन किन क्षेत्रों में आपको इस समय सावधानी बरतने की आवश्यकता है, हर एक चीज विस्तार के साथ बताएंगे। इसलिए अगर आप भी एक singh rashi के जातक हैं तो इस कार्यक्रम को अंत तक देखिए। और अगर आप अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण करवाना चाहते हैं हमारे द्वारा, तो वीडियो के अंदर और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको नंबर मिल जाएगा, जहां से आप संपर्क करके बड़े विस्तार के साथ अपनी जन्म कुंडली का अध्ययन करवा सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, सूर्यदेव सूर्यदेव जो होते हैं वह मुख्य रूप से हमारी आत्मा के कारक ग्रह माने जाते हैं, लेकिन इसके बावजूद सूर्यदेव को हमारे शास्त्रों में हमारे जीवन के और कई क्षेत्रों पर अधिकार दिया गया है। जैसे कि सूर्यदेव ही आपके जीवन में सभी क्षेत्रों में ऊर्जा का संचार करते हैं, चाहे वह ऊर्जा कार्य करने के लिए हो या फिर इस धरातल पर जीवन जीने के लिए। सूर्यदेव ही आपके ऊर्जा का प्रमुख साधन बनते हैं।
सूर्यदेव आपके जीवन में अंधकार से प्रकाश लाते हैं। मतलब जब भी जब भी आपके जीवन में कोई समस्या आती है, मुसीबत आती है, तो उस समय उस समस्या और मुसीबत का जो समाधान होता है वह खुद सूर्यदेव होते हैं। सूर्यदेव के बिना आप अपने जीवन में किसी भी प्रकार से सफलता, सक्सेस की कल्पना नहीं कर सकते। सूर्यदेव ही आपको आपके जीवन में सफलता प्रदान करते हैं और आपके शरीर को भी निरोगी बनाने में इनका ही अहम योगदान होता है। इसलिए जन्म कुंडली में सूर्यदेव बलवान होते हैं, शुभ ग्रहों के प्रभाव में होते हैं, तो यह सभी चीज़ें आपको प्राप्त होती है। आपका शरीर निरोगी रहता है, हर क्षेत्र में आपको सफलता प्राप्त होती है, मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा और प्रसिद्धि की प्राप्ति तो आपको होती ही है। और ठीक ऐसा ही परिणाम अब आपको अपने जीवन में देखने को मिलेगा, क्योंकि धनु राशि बेहद ही प्रभावशाली राशि होती है। सभी प्रकार के भौतिक सुख साधनों को यह देने में बेहतर राशि कही जाती है, क्योंकि यह देवगुरु बृहस्पति की मूल त्रिकोण राशि होती है और खुद राजा का यहाँ पर आना आपके लिए कई मामलों में सकारात्मक साबित होगा। सबसे पहले तो इस समयावधि में धार्मिक क्रियाकलाप में आपकी रुचि बढ़ेगी। जी हाँ, अध्यात्म की तरफ आपका झुकाव रहेगा। धार्मिक चीज़ों में बढ़ चढ़ करके आप इस समय हिस्सा लेंगे। आप अपने परिवार वालों के साथ या फिर अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ इस समयावधि में कोई छोटी मोटी धार्मिक यात्रा का भी प्लान बना सकते हैं। आपको बता दें, इस समय आपके पिता के साथ आपके संबंध बेहतर होंगे, उनका प्रेम और आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा। साथ ही साथ कार्य स्थल पर आपके उच्च अधिकारियों का सहयोग भी इस समय आपको प्राप्त होने वाला है, जिससे आपके मन में प्रसन्नता की भावना देखने को मिलेगी। आपका सोया हुआ भाग्य इस समय जाग जाएगा। साथ ही साथ देखा जाए तो कार्य स्थल पर जो भी परेशानी और रुकावट अभी तक आपको फेस करनी पड़ रही थी, उन तमाम प्रकार की समस्याओं से सूर्यदेव आपको छुटकारा दिलाएंगे, क्योंकि यहाँ पर सूर्यदेव स्वतंत्र रूप से नहीं बल्कि देवगुरु बृहस्पति के दृष्ट हो दृष्टि से दृष्ट होकर के आपको परिणाम प्रदान करेंगे। तो ऐसे में उनके शुभत्व में विशेष रूप से वृद्धि हो जाएगी। तो इन सभी क्षेत्रों में आपको अब लाभ के अवसर प्राप्त होंगे। जो जातक लंबे समय से सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे थे उनके लिए यह समय काफ़ी श्रेष्ठ साबित होगा। उन लोगों को कोई अच्छी खबर इस समय सुनने को मिल सकती है। साथ ही साथ जो जातक सरकार के साथ जुड़ करके पहले से कार्य कर रहे हैं उनके लिए तो फिर कहना ही क्या, या तो फिर उनके इंक्रीमेंट में वृद्धि हो सकती है या फिर पद प्रतिष्ठा में उनकी वृद्धि हो सकती है। इस समय कार्य स्थल पर आपके कार्य की तारीफ की जाएगी। इस समय आपकी डिसिप्लिन अन्य लोगों के लिए प्रेरणा का स्रोत बनेगी। इस समय आपकी वाणी और आपका व्यक्तित्व काफ़ी प्रभावशाली रहेगा।
साथ ही साथ आपके अंदर विवेक भी जागृत रहेगा, जिसके परिणाम स्वरूप जिससे भी आप मिलेंगे, जिससे भी बात करेंगे, वह आपसे अवश्य ही प्रभावित होगा। इस समय आप अपने जीवन के हर क्षेत्र में अपनी बुद्धिमत्ता से, अपने ज्ञान से और अपनी समझदारी से आपसी सामंजस्य स्थापित करने का तो प्रयास करेंगे ही करेंगे, साथ ही साथ किस प्रकार से उत्तरोत्तर तरक्की प्राप्त की जाए जीवन में, यह भी अब आपको बड़ी आसानी से समझ में आने वाला है। तो वहीं दोस्तों, Surya महाराज की कृपा से आपको अपनी संतान की तरफ से कोई शुभ समाचार की प्राप्ति हो सकती है। संतान के साथ तालमेल बेहतर होंगे। संतान के करियर में कोई सकारात्मक परिवर्तन इस समय हो सकता है। अगर आप किसी के साथ रिलेशनशिप में हैं तो इस समय आप दोनों के बीच बॉन्डिंग काफ़ी मजबूत देखी जा सकती है। इसके अलावा देखा जाए तो वह विद्यार्थी जो किसी भी प्रकार से कोई प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए भी यह समय अत्यंत ही श्रेष्ठ साबित होगा। इस समय आपके जीवन में आपको अपने गुरुजनों का पूर्ण सहयोग प्राप्त होने वाला है। कहीं ना कहीं लॉटरी, सट्टा, शेयर इन क्षेत्रों में भी आपको लाभ प्राप्त करने के अवसर इस समय प्राप्त होंगे। धन भाव पर सूर्य की दृष्टि का पड़ना आपके जीवन में धन आने के सभी मार्ग तो खोलते हुए नजर आएंगे ही आएंगे, साथ में आपके जो बड़े भाई बहन हैं उनके साथ आपके तालमेल बेहतर बनेंगे। आपके डिजायर्स, आपकी कोई ऐसी इच्छा है, कोई ऐसी मनोकामना जो लंबे समय से पूरी नहीं हो रही है, तो संभावना है इस समय देवगुरु बृहस्पति और सूर्य देव की कृपा से आपकी वह इच्छा पूरी हो जाए। साथ ही साथ आपके बड़े भाई बहनों का सहयोग तो आपको प्राप्त होगा ही होगा, उनके करियर में भी कुछ पॉजिटिव चेंजेस इस समय देखने को मिल सकते हैं। देखा जाए तो जो इलेवेंथ हाउस होता है आपके इनकम का स्थान, वह छठे से छठा होता है, जिसके परिणाम स्वरूप इस समयावधि में आपको शारीरिक रोगों से भी छुटकारा मिलेगा। इस समय आप अपने आप को चुस्त दुरुस्त और तंदुरुस्त महसूस करेंगे। आपके जो शत्रु हैं, जो भी कार्य स्थल पर आपको नुकसान पहुंचाने के बारे में सोचते हैं, वह इस समय अपने आप ही शांत हो जाएंगे। अगर आपने किसी से कोई कर्जा या फिर लोन ले रखा हुआ है तो इस समय उस कर्जा और लोन को चुकाने का मौका भी आपको सूर्यदेव और देवगुरु बृहस्पति की कृपा से प्राप्त होगी। कुल मिलाकर के देखा जाए तो यह जो समय रहने वाला है आपके लिए अत्यंत ही लाभदायक साबित होगा। जीवन के हर क्षेत्रों में आपको खुशियों की प्राप्ति होगी। फिर भी सूर्य महाराज के इस राशि परिवर्तन को और ज़्यादा श्रेष्ठ और फलदायक बनाने के लिए रोजाना आपको नियमित रूप से आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करना है और आपको जो आप सूर्य देव को अर्घ्य प्रदान करते हैं उस जल में एक लाल रंग का पुष्प डाल करके उन्हें अर्घ्य प्रदान कीजिए। आपके लिए समय हर प्रकार से प्रॉफिटेबल साबित होगा। तो दोस्तों, हमें उम्मीद है जानकारी आपको पसंद आई होगी। फिर मिलेंगे एक नए और ताज़ा एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार।